हेलो फ्रेंड्स, आज हम सिर्फ कपड़े के एक पीस से bag बनाएंगे। इसमें हम फोम या चैन का यूज़ नहीं करेंगे। डेली यूज़ के लिए इसे हम बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें इसकी बेल्ट बना लेनी है। बेल्ट बनाने के लिए मैंने जो कपड़ा लिया है उसकी लंबाई लगभग 26 इंच है, 26 इंच इसकी लंबाई है और चौड़ाई 4 इंच है। दोनों साइड से इसे फोल्ड करेंगे और दोनों किनारों पर सिलाई लगाकर बेल्ट को बना लेंगे। तो इस तरह से हमें दोनों साइड को फोल्ड कर लेना है और किनारे किनारे सिलाई लगानी है। दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेंगे। इस तरह के bag या थैले हमारे डेली लाइफ में बहुत काम आते हैं। तो इसको मैं बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाऊंगी। तो दो बेल्ट हमने बना ली है। अब कपड़े का एक पीस मैंने लिया है, इसकी चौड़ाई लगभग साढ़े सत्रह इंच है और इसकी लंबाई लगभग चालीस इंच है। तो दो पीस भी आप ले सकते हैं अगर आपके पास कपड़े के छोटे पीस है तो दो पीस ट्वेंटी ट्वेंटी के भी आप ले सकते हैं या अपने हिसाब से छोटा या बड़ा बना सकते हैं। तो देखिए फोल्ड करने पर ये बीस इंच है, यानी इसकी पूरी लंबाई चालीस इंच है, चालीस इंच लंबाई है और चौड़ाई साढ़े सत्रह इंच है। तो अब इसे हमें इसी तरह से सीधा रहने देना है और दोनों किनारों पर सिलाई लगानी है। यहाँ भी सिलाई लगाएंगे और दूसरे साइड भी सिलाई लगाएंगे। देखिए रॉन्ग साइड जो उल्टी साइड है वो अंदर की तरफ है, सीधी साइड पे राइट साइड से हमें इसकी सिलाई लगानी है। तो थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए हमें इसे सिलना है। दूसरे साइड भी सिलाई करेंगे। इस तरह सिलाई करने से अंदर या बाहर से कहीं भी सिलाई नज़र नहीं आती। अब देखिए दोनों साइड ये सिल, सिल गया है। तो इसे उल्टा कर लेंगे, कॉर्नर को अच्छी तरह से निकाल लेंगे। अब इसका हमें बॉटम बनाना है। तो बॉटम बनाने के लिए दो इंच पर निशान लगा लेंगे और इस तरह से फोल्ड करेंगे। नीचे वाले भाग को हम दो इंच फोल्ड कर लेंगे, इसे पिन अप कर लेंगे। अब इसमें हमें किनारे किनारे सिलाई लगा लेनी है। तो लगभग आधा इंच सिलाई का मार्जिन लेते हुए इसे सिलना है और दूसरी साइड से भी आधा इंच सिलाई का मार्जिन लेते हुए सिलाई करेंगे।
इसमें हम कोई लाइनिंग वगैरह का भी यूज़ नहीं कर रहे हैं। अगर आप इस तरह का bag बना रहे हैं तो ध्यान रखिए कि कपड़ा थोड़ा सा मजबूत हो। तो देखिए दोनों साइड सिलाई हो गई है। इसे सीधा करके मैं इसका बॉटम आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए हमने फोल्ड करके सिलाई की थी तो इस तरह से इसका बॉटम बन गया है। अब ऊपर की साइड हमें इसमें बेल्ट लगाना है और इतना ये ऊपर से फोल्ड हो जाएगा। तब इसको उल्टा कर लेंगे और पहले इसमें निशान लगा लेते हैं, उसके बाद इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो सबसे पहले हमें दो इंच पर निशान लगाना है, टू इंच लेकर सीधी लाइन बना लेनी है। उसके बाद हमें एक इंच नीचे निशान लगाना है और इसे भी हम सीधी लाइन से मिला लेंगे। तो दो लाइन हमने ड्रॉ की, एक दो इंच पर, उसके बाद एक इंच पर। अब साइड से हमें पाँच इंच लेना है, पाँच इंच पर निशान लगाएंगे, फाइव इंच, और दूसरे साइड से भी फाइव इंच लेकर निशान लगाएंगे। अब इसी के ऊपर हमें बेल्ट को रखकर सिलना है। तो इस तरह से देखिए बीच में हमें रखना है, जहाँ से हमने दो इंच वाला निशान लगाया था, दो इंच वाले निशान को बीच से फोल्ड करके इस तरह से सिलाई करेंगे। तो देखिए यहाँ से हमने जो एक नीचे जो हमने दो इंच वाला निशान लगाया था उसे बीच से फोल्ड करेंगे और इसे ऊपर एक इंच वाले निशान पर ले जाएंगे। इस तरह से सिलाई कर लेंगे। तो हैंडल काफ़ी मजबूती से लग जाएगा। और हमने इसमें मार्किंग कर ली है तो ये बिल्कुल बराबर दूरी पर सिलाई होगा। तो इसे घुमाकर हम दोनों साइड बेल्ट लगा लेंगे। पीछे की साइड भी मैंने उसी तरह से मार्किंग की थी जैसे मैंने आपको एक साइड से दिखाई थी, उसी तरह पीछे साइड से भी मार्किंग करनी है और पाँच इंच पर हमें बेल्ट को रखना है। तो देखिए सिलाई होगी। अब बेल्ट को ऊपर की तरफ रखेंगे, इस तरह से ऊपर ले जाएंगे। अब ऊपर इस तरह से सिलाई करते जाएंगे। तो पूरे राउंड में हमें सिलाई लगा लेनी है।
इस bag को आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से छोटा या बड़ा बना सकते हैं। अब बेल्ट के ऊपर हमें इस तरह से जहाँ पर हमने बेल्ट की सिलाई की है वहाँ पर इस तरह से घुमाकर सिलाई लगा लेंगे तो ये काफ़ी मजबूत हो जाएगा। तो देखिए हैंडल लग गए हैं। अब इसमें हमें बॉटम की सिलाई लगानी है। तो नीचे बस किनारे किनारे हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है, बिल्कुल एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है और हमारा ये bag बनकर, थैला बनकर तैयार हो गया है। तो डेली यूज़ में ये काफ़ी काम आता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।